मेरे इतने सॉफ्ट बाल हो गए हैं कि क्लेचर भी बालों से खिसक रहा है, क्योंकि हर दिन एक नया मैजिक जो बालों में हो रहा है। अगर आप भी ये मैजिक करना चाहते हैं तो ये सीरीज़ तो आपको फॉलो करनी ही पड़ेगी, तभी ये मैजिक आपके बालों में हो पाएगा। Hi guys, welcome to my channel. मेरा नाम है श्री और आप देख रहे हैं just watch shree. तो इस सीरीज़ का आज है लास्ट डे और आज है डे सेवन। डे वन में हमने फ्लैक्स जेल का एप्लीकेशन किया था, जिससे स्कैल्प भी बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग हो गई थी। और डे टू में हमने हिना का एप्लीकेशन किया था, जिससे ग्रे हेयर कवर हो गए थे। डे थ्री में हमने हैवी हेयर ऑयलिंग की थी, जिससे बालों में ड्राइनेस की प्रॉब्लम खत्म हो गई थी। डे फोर में हमने किया था एग मास्क का एप्लीकेशन, जिससे बालों में बहुत ही अच्छी कंडीशनिंग हुई थी। और डे फाइव में हमने हिबिस्कस सीरम अप्लाई किया था अपने बालों में, जिससे बहुत ही अच्छा मॉइस्चर बालों को मिला था, बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशन बालों को मिला था। सिक्स में हमने अप्लाई किया था डीआईवाई जेल, जिससे बालों में डैंड्रफ का प्रॉब्लम ख़त्म हो गया और जाने क्या क्या प्रॉब्लम जो थी वो भी सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो गई। तो आज है डे सेवन और आज हम अपने बालों के लिए एक और मास्क प्रिपेयर करेंगे, जिससे बालों में और ज़्यादा सॉफ्टनेस आ सके। वो मास्क है Fenugreek Seeds Mask, जिसके इंग्रेडिएंट सारे आपके किचन में मिल जाएंगे। आपको इधर उधर भागने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जब भी आप अपने बालों के सॉफ्टनेस के लिए, स्मूथनिंग के लिए, स्ट्रेटनिंग के लिए कुछ भी आप यूज़ करना चाहें, वो सारा आपके किचन में ऑलरेडी रखा हुआ होता है। चाहे आप मिल्क ले लीजिए, दही ले लीजिए, आलू ले लीजिए, प्याज, लहसुन, सब कुछ आपका किचन में आपको मिल जाएगा बालों के लिए। तो आपको बिल्कुल भी इधर उधर भागने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे आने वाली और नई वीडियोज़ के लिए। तो चलिए मैं बता देती हूँ कि आपको इस मास्क को बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है। तो Fenugreek Seeds Mask बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया आंवला, रीठा, सिकाकाई का पाउडर, जो मैंने आ, मिक्स वाला लिया है। आप अलग-अलग भी एक एक चम्मच तीनों का ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है दो चम्मच Fenugreek Seeds, यहाँ पे मैंने लिया है दो चम्मच कलौंजी सीड्स, यहाँ पे मैंने दो चम्मच लिया है दही। और ये मैं सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ, जो मैं क्वांटिटी आपको बता दूँगी कि आपको कितना यूज़ करना है। और मेज़रमेंट के लिए मैं ये वाला स्पून यूज़ कर रही हूँ। तो पहले मैं इसको मिक्सी जार में पीस लेती हूँ कलौंजी सीड्स और मेथी दाने को, और जिसको आपको अलग-अलग पीसना है, एक साथ नहीं पीसना है, मैं आपको दिखा दूँगी वीडियो में आगे। मैंने यहाँ पे मेथी दाने को पीस लिया है, बहुत बारीक पीसा है मैंने यहाँ पे, बिल्कुल दाने दाने वाला नहीं है। यहाँ पे मैंने कलौंजी सीड्स को भी अच्छे से पीसा है, इसमें भी दाने बिल्कुल भी नहीं है। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स मैं इस लोहे की कढ़ाई में डालूंगी। और अगर आप चाहें तो आप इसमें हिना भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपकी मर्ज़ी हो तो। और आप चाहें तो इसमें एग भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो आपको लगाने से पाँच मिनट पहले ही यूज़ करना होगा।
इन सारे इंग्रेडिएंट्स को आप इस लोहे की कढ़ाई में डाल देंगे। उसके बाद आप पानी अपने अकॉर्डिंग डालिए धीरे धीरे करके। Fenugreek Seeds और ये कलौंजी सीड्स ये पानी सोख लेते हैं, इसलिए आपको थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालना है, क्योंकि जब ये सोख लेंगे तो थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाएगा, टाइट सा हो जाएगा। अगर आपको पानी कम पड़े तो आप लगाने से पाँच दस मिनट पहले भी पानी मिक्स कर सकते हैं इसमें, और आप अपने अकॉर्डिंग इसको बना सकते हैं। तो इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मैं एक एक करके इस कढ़ाई में डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने Fenugreek Seeds डाल दिए हैं, यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं कलौंजी सीड्स, यहाँ पे मैंने डाल दिया है दही, और यहाँ मैंने डाला है आंवला रीठा और सिकाकाई का पाउडर। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप इसमें डालेंगे आधा चम्मच मस्टर्ड ऑयल। मैं यहाँ पे आधा चम्मच मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ इसमें, और धीरे धीरे करके इसमें पानी मिक्स करेंगे। ये दोनों सीड्स जो डाले हैं ये काफ़ी पानी सोख लेंगे, इसलिए आप पतला थोड़ा सा बनाइए, और जिससे क्या है कि आपका गाढ़ा नहीं होगा। और अगर आपको लगे कि ज़्यादा गाढ़ा हो रहा है तो फिर आप इसको और पानी मिक्स कर सकते हैं। आप इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसलिए नेक्स्ट मॉर्निंग आपको इसमें पानी मिक्स थोड़ा सा करना पड़ेगा। मैंने इस मास्क को पूरी कढ़ाई में फैला दिया है, और नेक्स्ट मॉर्निंग जब आप इस मास्क को देखेंगे तो पूरा ब्लैक हो चुका होगा। तो नेक्स्ट मॉर्निंग इसका कलर पूरा ब्लैक हो चुका है, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था। और अब मैं इसको लगाना स्टार्ट करूँगी, वो मैं आपको अभी वीडियो में नहीं दिखाऊँगी। तो इसका पूरा कलर ब्लैक हो चुका है, जैसा कि मैंने आपको कल पहले बताया भी था। और आंवले की वजह से और लोहे की कढ़ाई की वजह से, आंवले को लोहे की कढ़ाई में भिगो दिया था, इस वजह से इसका कलर ब्लैक हो गया है। और अब आप इसको हिना की तरह, जैसे मैंने डे टू में हिना का एप्लीकेशन करना बताया था, बिल्कुल वैसे ही आपको इसका भी एप्लीकेशन करना है, बिल्कुल हिना के एप्लीकेशन की तरह ही करना है, क्योंकि हमारे ऊपर के बाल जो होते हैं वो ज़्यादा रफ़ और ड्राई होते हैं, तो इसलिए हमें ऊपर के बालों में पहले करना है, उसके बाद हमें अंदर के बालों में करना है, जिससे काफ़ी अच्छा मॉइस्चर आएगा और काफ़ी सिल्की सिल्की से बाल हो जाएंगे, काफ़ी शाइनिंग आ जाएगी बालों में। जब आप इसका एप्लीकेशन कर चुके हो उसके बाद आप अपने बालों में दो से ढाई घंटे बाद अपने बालों को वॉश कर सकते हैं एक नॉर्मल वाटर से। अगर आप शैम्पू करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं। और उसको वॉश करने के बाद आप जब ड्राई करेंगे तो आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की हो जाएंगे, आप बहुत ही ज़्यादा हैप्पी होने वाले हो आज। तो I hope आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।